हेलो फ्रेंड्स वेल्कम तो माई इस्टूप चैनल कीवेट रामी और अज हम बनाएंगे चिकन भना मसाला जो ज़स्पट जल्दी से तैयार होता है और खाने में वह प्रेस्टी है इसके लिए मैंने लिए है वन केगी चिकन और उसको थाम मैरिनेट करेंगे दस मिनित के लि और नग्या चीए और दो टैबल स्नुन लहमन जूस इसके बाद ढला है मैने धन्या अध्रक लसन पेस्ट जो मैंने मिक्सि में पीस के बनाया है और उसके बाद ढलेंगे लाल मिर्च पाउडर एक चमच और चिकन को दस मिनित के लिए मेरिनेट करेंगे भने दाइन कढ़ाई में लगबग मैंने पाच चम्मच ओईल डाला है ओईल को गरम करेंगे और थोड़ा कढ़ाई में चारो तरब फैलाएंगे कढ़ाई को थोड़ा गुमा के इसके वज़े से चिकन कढ़ाई में चिपकेगा नहीं इसके बाद डाला है मैंने जीरा तीन चार लॉंग तेज पत्ते दो हरी मिर्च इसमें गए है पाच कटे हुए प्याज जिसको हम अच्छे से ओईल में भूने लेंगे थोड़ा सुनहेरा कलर आने तक प्याज हमारे भून गए हैं इसमें डालेंगे हम दो कटे टमाटर टमाटर गल्ली के लिए मैंने इसमें डाला है आधा चमच नमक इसमें जाएगा गरम मसाला और प्याज लसन मसाला धनिया पाउडर और उसके बाद डाला है हमने अधा लसन धनिया का जो पेस्ट है वो उसके बाद जाएगा चिकन मसाला एक चमच और जाएगा चिकन जो चिकन हमने मैरिनिट हिया था उसमें जो पानी छोड़ा है वो इस स्टेज के हमको डालना नहीं है पानी डालेंगे तो टेस्ट अच्छा नहीं आएगा चिकन को हम अच्छे से मीक्स करेंगे और तस मिनिट के लिए पकाएंगे थोड़ा ढपके ढपने के बाद थोड़ा सा इसमें एक सो पच्छास एमेल में गुनगुना पानी डाला हुआ है इसको फिर ढपके पकाएंगे दस मिनिट के लिए और रे लिए हमारा चिकन मसाला इसमें डालेंगे हम लगबग पच्छास ग्राम फेटा हुआ दही जब डालेंगे तो इसमें हम ग्यास की प्लैम लो कर देंगे क्योंकि दही फट जाता है प्रेद यह हमारा चिकन मसाला अब हम इसको सर्वीं बाउल में निकालेंगे और दहियां से सजाएंगे आपको चिकन भूना मसाला अच्छा लगे तो प्लीज मेरी चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब कीजिए और रेसीपी ट्राइब करिए और रेसीपी कैसी बनी है हमें कमेंट में जरूर बताएं थैंक यू